ट्वेंटी नाइन्थ है अपने पास, object is moving with velocity two i cap, three j cap, two six k cap, plane mirror उस reflecting surface is parallel to Y Z plane. अब अगर वाई जेड प्लेन में मिरर है तो उसका जो नॉर्मल होगा वो कौन सी दिशा में आ रहा है, आई कैप में आ रहा है, तो सिर्फ वो वाली वेलोसिटी ही बदलेगी, बाकी सारी वेलोसिटी कांस्टेंट है। तो यानी कि ये तो पार्ट जो हो गया इमेज का वो कैसा हो गया है, कांस्टेंट। और वो परपेंडिकुलर वाले के लिए बात ये बोली जा सकती है two into velocity of mirror minus velocity of object. तो वेलोसिटी ऑफ मिरर कितनी है आई कैप दिशा में, सिर्फ आई कैप, ऑब्जेक्ट की कितनी है टू आई कैप, कुल मिलाकर कितनी हो गई परपेंडिकुलर दिशा में जीरो। तो यानी कि वेलोसिटी ऑफ इमेज जो आएगी वो आ गई जीरो आई कैप, बाकी जो कांस्टेंट पार्ट है वो एज इट इज। तो थ्री जे कैप प्लस का फोर के कैप, बी ऑप्शन आ जाना चाहिए।